नंदिनी रोट के संधारण की मांग को लेकर कल्यान सेवा जन जागरिती संगठन द्वारा जिला कलेक्टर लोक निर्मार विभाग और भिलाई नगर निगम आयुक्त को ग्यापन सौपा गया है। संधारण नहीं होने की स्थती में सड़क में पौधार ओपन करने की बाते कही गई है। लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। गड़ों को भरने केवल खाना पूर्ती की गई है। इस्थिती अब भी जज़क की तज़ बनी हुई है। ग्यापन की जानकारी संगठन के सुमन सील ने दी। सड़क के नाम पर सासंदारा परती साल मेंटनेंस एवं सड़क निर्मान के लिए कड़ों रुपे खर्च किये जा रहे हैं। परंतु सड़कों का हाला जस्का दस्क बना हुआ है, लोग सड़क के बियदहाल स्थिती से लोग घुजर रहे हैं। उसमें से एक भिलाई पावराउस ननी रोड की सड़क जो पावराउस से जामूल की आती है। और जामूल से पाउरोस की जो आती है वो दोनों तरब सड़क की जिस परकार की बदहाल है उससे लोग काफी परिशान है जबकि उसी सड़क पर परती दिन हमारे चुने हुए जनपरती निधी चायो बक्च के हो चायो विपक्च के हो इसके अलाबा उच अधिकारियों का भी आवा गंबन उस सड़क से लगा रहता है परन्तु उसके बाउजूद उस सड़क की सुधार के लिए किसी भी तरह का कोई कारी नहीं किया जा रहा है जिसके संगबन में वहां के इस्तानली लोग परिशान होने के उपरान इस विशे को लेकर संकल्लान सेवा जंजागरिती संगठन के तात्माधान में एक ग्यापन जिला कलेक्टर लोक निर्मान विभाग एवंग नगर नीगम आयुक्त के समक्च सौपा गया है और उसमें चेतावनी दी गई है कि अधी इसकी स्तीती अगर सुधार नहीं किया जाता है तो उन गड़ों पर बेशरम के पेड़ ल लोगों को बेहत परिशानियों का सामना करना पड़ता है रात के समय स्थिती और भी भयावा हो जाती है जिस पर ध्यान दिये जाने की जरूरत है ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुवे